नमस्कार मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आज हम आपकी पुस्तक व्यवसायिक अध्ययन का पहला अध्याय व्यवसाय, व्यापार और वाणिज्य पढ़ने जा रहे हैं। ये बहुत ही ज़रूरी चैप्टर है क्योंकि इसके आधार पर आपकी इस पूरी पुस्तक और आपके इस पूरे विषय का एक आधार और नींव तैयार होगी। और जैसा कि आप जानते हैं, नींव जब तक सही और मजबूत ना हो तब तक उसके ऊपर की इमारत भी मजबूत नहीं होती। तो इसलिए मैं चाहूँगा कि आप इस अध्याय पर बहुत ध्यान दें, इसकी बारीकियों को समझें, ताकि आप आने वाले जो अध्याय हैं और इस विषय के बारे में जो आपको जानना है वो जानने में आपको आसानी हो। लेकिन आपको बारीकियों में ले जाने से पहले मैं चाहूँगा कि हम इसको थोड़ा सा आसान रखें और हम ये सोचें कि हम ये विषय क्यों पढ़ रहे हैं, व्यवसाय के बारे में क्यों जानना है और क्या हम पहली बार इसके बारे में पढ़ रहे हैं, क्या हमारे लिए कोई नई चीज़ है या क्या हमारे देश के लिए कोई नई चीज़ है, क्या हम इसको अचानक से एक नए तकनीकी तरीके से पढ़ेंगे? मेरा कहना है नहीं। हम इसको कोशिश करते हैं जानने की इतिहास के माध्यम से। आप सभी बच्चे दसवीं की परीक्षाओं के बाद ग्यारहवीं कक्षा में आए हैं। आप सबने दसवीं तक इतिहास की किताबें कई कक्षाओं में पढ़ी हैं। आप सबको याद होगा कि कई बार आपने जिक्र सुना है या पढ़ा है कि विदेशों से कई यात्री या कई व्यापारी भारत आया करते थे। व्यापार के सिलसिले में ही आए हुए ब्रिटिश या अंग्रेज़ व्यापारी आगे चल के हमारे देश के शासक बन बैठे। तो ये व्यापार और व्यवसाय में ऐसा क्या था और भारत में खास करके ऐसा क्या था जिसकी वजह से इतना ज़्यादा भारत पूरी दुनिया की नज़रों में बना रहा। तो ये करीब 300-400 साल पहले भी अगर हम जाते हैं तो हम पाएंगे कि भारत हमेशा से व्यवसाय के क्षेत्र में, अर्थव्यवस्था या अर्थशास्त्र के क्षेत्र में दुनिया में सबसे अग्रणी रहा है। भारत को पूरी दुनिया में सोने की चिड़िया या स्वर्णिम भारत के नाम से जाना जाता था क्योंकि भारत अपने संसाधनों के वजह से बहुत ही समृद्ध देश था। भारत में चाहे हम खनिज संसाधनों की बात करें या हम खेती के लिए उपयुक्त जलवायु या मिट्टी की बात करें या किसी भी अन्य तरह के धातु जैसे सोना, चांदी आदि इनकी बात करें, भारत इन सभी संसाधनों में सब हमेशा संपन्न रहा है, जिसकी वजह से भारत पर दुनिया भर की नज़रें हमेशा से रही हैं। हालांकि भारत तक आने का रास्ता चौदह सौ सत्तानवे अट्ठानवे में वास्को डी गामा ने, जो कि एक पुर्तगाली नाविक था, उन्होंने खोजा। जब से ये घटना घटी इसके बाद से भारत विदेशों से लोगों का आना जाना बहुत ज़्यादा शुरू हो गया और ऐसे कई सारे मार्ग बने जिनका मुख्य उद्देश्य व्यवसाय और व्यापार को ही आगे बढ़ाने का था। कई मार्ग भारत से सीधा जाते थे, जबकि कई मार्ग भारतीय उपमहाद्वीप के अन्य देशों जैसे चाइना आदि से होके जाते थे। आपने पिछली कक्षाओं में रेशमी मार्ग, जिसको सिल्क रूट भी आपने सुना होगा, उसके नाम से भी जाना जाता है। मसाला मार्ग, जहाँ जिससे कि भारत के मसाले दुनिया भर में पहुँचते थे, उनको बहुत ज़्यादा दुनिया भर ने यूज़ किया। ऐसे कई मार्ग बने, ऐसे कई रास्ते बने जिनके ज़रिए दुनिया भारत तक आना चाहती थी और आती थी। तो इन सभी चीज़ों का भारत की संस्कृति पर बहुत असर पड़ा, भारत की राजनीतिक और सांस्कृतिक संपदा पर इसका बहुत असर पड़ा। भारत ना केवल व्यापारी आए बल्कि शासक भी आए। जैसा कि हम जानते हैं, करीब 1750 सन के आसपास ब्रिटिशर्स और उनकी ईस्ट इंडिया कंपनी भारत व्यापार करने के उद्देश्य से आए और जो कि आगे जाकर जिन्होंने भारत को करीब करीब 200 सालों तक इस पर शासन भी किया। तो ये सब व्यापार के वजह से, व्यापार के कारण हुआ। व्यापार ने भारत की संस्कृति को बहुत बदला है, भारत के ऊपर बहुत गहरी छाप छोड़ी और ऐसा सिर्फ भारत ही नहीं बल्कि दुनिया के किसी भी देश का आप उदाहरण ले लें, व्यापार और व्यवसाय एक ऐसी चीज़ है जिसने हमेशा समाजों के निर्माण में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। भारत में भी ऐसा ही रहा है। जितने भी मार्गों की मैंने बात की, ऐसे अन्य कई मार्ग थे जिनके भारत से जुड़ने के बाद भारत में कई सारे व्यवसायिक और व्यापारिक समुदाय बने, कई लोगों ने अपने गुट बनाए, समुदाय बनाए, व्यापारियों ने अपने समुदाय बनाए ताकि उनके हितों की रक्षा हो सके, उनके भलाई को और बढ़ावा दिया जा सके। लोगों ने तरह-तरह के व्यापार अपनाए, चाहे वो कृषि में हो, चाहे वो कारीगरी हो, चिनाई हो, निर्माण का कार्य हो या किसी भी तरह का कार्य हो, परिवहन हो, सभी तरह के व्यवसाय भारत के लोगों ने अपनाए, उनको, उनमें अपनी मेहनत को लगाया और दुनिया भर में अपना नाम कमाया। इतना ही नहीं, व्यवसाय के कारण भारत में कई व्यापारिक केंद्रों का निर्माण हुआ। ऐसे शहर या ऐसे क्षेत्र जो पहले शायद लोगों के लिए अनजान थे, अब वो ना केवल भारत के लिए बल्कि पूरी दुनिया के लिए बड़े व्यापारिक केंद्र बन गए। चाहे हम मथुरा की बात करें, उज्जैन की बात करें, पेशावर हो, पाटलिपुत्र हो, सूरत हो, ये सभी दुनिया के नक्शे पर ना केवल भारत के बल्कि दुनिया के नक्शे पर बड़े व्यापारिक केंद्र बनकर उभरे। तो इस तरह से धीरे-धीरे करीब हम कह सकते हैं कि सन 1500 के बाद से उसके अगले 300-400 सालों तक भारत में व्यापार, व्यवसाय, इन सबको दुनिया तक पहुंचाने में मदद मिली और भारत दुनिया के व्यापारिक और व्यावसायिक नक्शे पर एक बहुत बड़ी छाप छोड़ पाया। इसी के इसी के पीछे के जब कारणों की हम बात करते हैं तो उनके कई कारण निकल कर आते हैं। उनमें से एक जो सबसे महत्वपूर्ण कारण हम इस अध्याय में पढ़ते हैं वो है भारत की अपनी बैंकिंग प्रणाली। आपको जानकर हैरानी होगी कि आज हम इतने सारे बैंक जो अपने आसपास देखते हैं, बैंक हमारे जीवन का एक इतना महत्वपूर्ण अंग बन गए हैं। ये बैंक भारत के लिए कोई नई बात नहीं है। भारत में बैंक और बैंकिंग गतिविधियां, बैंकिंग प्रणाली कई सदियों से चली आ रही है। बल्कि आपको ये जानकर और हैरानी होगी कि भारत का एक खुद का स्वदेशी बैंकिंग तंत्र कई सालों पहले, कई सौ साल पहले विकसित हो गया था, जिसने अपने कई तंत्र बनाए, अपने कई दस्तावेज बनाए जो आगे जाकर यूरोप और अन्य महाद्वीप के देशों में अपनाए गए। भारत की जो स्वदेशी बैंकिंग प्रणाली थी उसको बल मिला जब अंग्रेज़ों के आने के बाद भारत ने मुद्रा का उपयोग करना सीखा। मुद्रा के उपयोग से पहले आप जानते हैं वस्तु विनिमय प्रणाली हुआ करती थी, जहाँ पर लोग वस्तुओं के बदले वस्तुओं का आदान प्रदान करते थे। लेकिन जैसे ही वस्तु विनिमय प्रणाली की जगह मुद्रा ने ली, भारत में धातुओं का इस्तेमाल किया जाने लगा, सोने, चांदी व अन्य कई धातुओं का इस्तेमाल किया जाने लगा मुद्रा को बनाने के लिए। मुद्रा का जब से प्रचलन शुरू हुआ तो व्यापार, व्यवसाय और बढ़ा, जिससे लेन देन बढ़ा। लोगों ने बैंकिंग को अपना व्यवसाय बनाया, जिसके वजह से दूसरे लोग अपनी कीमती धातुएँ या मुद्राएँ इन बैंकरों के पास आकर जमा करने लगे। तो भारत ने जब बैंकिंग प्रणाली को इस तरह से शुरुआत की तो लोगों के लेन देन बढ़े। लोगों के जब लेन देन बढ़े तो लोग उधार लेन देन भी करने लगे। आज के ही नहीं बल्कि भावी भुगतान या भविष्य के भुगतान के बारे में भी सोचने लगे। किसी को अगर आज पैसों की ज़रूरत है तो वो किसी से मांग सकता था ताकि वो उसे बाद में चुकाए, भले ही कुछ ब्याज के साथ चुकाए। तो लोग आज की नहीं बल्कि आगे की आ, को ध्यान में रखते हुए भी लेन देन करने लगे। और जब आगे यानी ऋण के लेन देन की बात आई या जब उधार लेन देन की बात आई तो ऐसे कई दस्तावेज बने जिसको हम आगे जाकर अंग्रेजी भाषा में या यूरोपियन सभ्यता के अनुसार पढ़ते हैं। ऐसे कई दस्तावेज भारत की बैंकिंग प्रणाली में बहुत प्रसिद्ध हुए। इन्हीं में से एक महत्वपूर्ण दस्तावेज है हुंडी। हुंडी ऐसा दस्तावेज था जिसके द्वारा एक व्यक्ति किसी अन्य व्यक्ति को आदेश देता था कि उसे किसी तीसरे व्यक्ति को कोई भुगतान करना है जिसका कि नाम उस दस्तावेज पर लिखा हुआ है। मान लीजिए मैं एक्स नाम के एक व्यक्ति को आदेश देता हूं कि उसे वाई नाम के एक व्यक्ति को कुछ भुगतान करना है। इसके लिए मैं एक्स को हुंडी का दस्तावेज दूंगा जिसके ऊपर वाई का नाम लिखा होगा। वाई उस राशि को पाने का हकदार बनेगा और एक्स का यह दायित्व होगा कि एक्स वाई को उस राशि का भुगतान करे। हुंडी ने भारतीय बैंकिंग प्रणाली में लेन देन को बहुत ही सुचारू और सुविधाजनक बना दिया। इसका एक तो विशेषता थी कि यह स्थानीय भाषा में हुआ करती थी। दूसरा, बिना शर्त एक्स जैसे व्यक्ति को भुगतान करने का आदेश होता था। और तीसरा, हुंडी जैसे दस्तावेज हस्तांतरणीय होते थे। इसका अर्थ ये था कि इन दस्तावेजों को किसी दूसरे व्यक्ति के नाम पर हस्तांतरण भी किया जा सकता था। मतलब अगर वाई चाहता कि एक्स वह भुगतान वाई की जगह किसी और को करे तो वाई उस दस्तावेज को, हुंडी को किसी और, मान लीजिए जेड नाम के एक व्यक्ति को हस्तांतरित कर सकता था। तो इस, इन सभी वजहों से हुंडी और ऐसे अन्य कई दस्तावेज थे जिन्होंने लेन देन को बहुत सुविधाजनक बनाया। बल्कि इतना ज़्यादा इनका उपयोग होने लगा कि इनके भी कई प्रकार बने। हुंडियों के भी दो प्रकार थे।
एक दर्शनी हुंडी और दूसरा मुद्दती हुंडी। दर्शनी हुंडी के ऊपर कोई निश्चित तिथि नहीं लिखी जाती थी, वो जब प्राप्त करता चाहे वो एक्स नाम के व्यक्ति से उसे मांग सकता था, जबकि मुद्दती हुंडियों पर भुगतान की तारीख लिखी जाती थी। तो इस प्रकार हुंडियों ने और ऐसे कई दस्तावेजों ने भारतीय बैंकिंग को बड़ा ही एक सुदृढ़ सिस्टम या प्रणाली बनाया। बैंकिंग प्रणाली के सुदृढ़ होते ही भारत में व्यापार और ज़्यादा बढ़ने लगा और जैसा कि हम पहले ही देख चुके हैं कि भारत में कई व्यापारिक केंद्र बन के उभरे। इतना ज़्यादा व्यापार भारत में फैल गया कि भारत का विश्व व्यापार या व्यवसाय में योगदान या कह लें हिस्सा बहुत ज़्यादा हो गया। सन 1750 के आसपास भारत दुनिया भर के औद्योगिक उत्पादन का करीब करीब 25 प्रतिशत हिस्सेदार था। हालाँकि हमें यह बात ध्यान रखनी होगी कि ये वो समय था जब यूरोप में अभी तक औद्योगिकरण अपने पूरे जोर पर नहीं आया था, जिसके कारण भारत में हस्तनिर्मित वस्तुओं का जो बाजार था वो दुनिया भर में बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध था। लेकिन जब से सन 1750 के आसपास अंग्रेजी शासन की शुरुआत भारत में होने लगी, जब ब्रिटिश व्यापारी और उनकी ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में प्रवेश किया और धीरे-धीरे भारत को अपने शासन के अंदर ले लिया, तो इसके बाद उन्होंने बड़े ही व्यवस्थित तरीके से भारतीय व्यवसाय को केवल अपने तक सीमित रखने की कोशिश की, जिस कारण भारत का विश्व व्यापार में या व्यवसाय में हिस्सा धीरे-धीरे घटते गया। सन उन्नीस सौ बावन आते आते, आज़ादी के कुछ साल बाद की के आंकड़े की अगर हम बात करें तो भारत का विश्व व्यापार में हिस्सा केवल तीन दशमलव आठ प्रतिशत का रह गया था। हालाँकि आज़ादी के बाद हमारी सरकारों ने और आज तक की सरकारों ने काफ़ी ज़्यादा कोशिशें की हैं, कई नीतियाँ बनाई गई हैं, कई कार्यक्रम चलाए गए हैं ताकि भारत में व्यवसाय को बढ़ावा मिले और हम ये कह सकते हैं कि काफ़ी हद तक ये सफल भी रहा है, क्योंकि करीब 10 साल पहले एक ऐसा भी समय था जब भारत की अर्थव्यवस्था दुनिया में सबसे तेज़ गति से बढ़ रही थी और आज भी भारतीय व्यवसाय दुनिया भर की नज़रों में काफ़ी अच्छा स्थान प्राप्त कर चुका है। तो जैसा कि हमने देखा, व्यवसाय भारत के लिए तो खास करके कोई नई चीज़ नहीं है। भारत की संस्कृति में, समाज में व्यवसाय का हमेशा से बहुत बड़ा योगदान रहा है। इसने भारत को राजनीतिक और सांस्कृतिक और सामाजिक हर तरह से भारत को प्रभावित किया है। अतः हम देख सकते हैं कि व्यवसाय का हमारे समाज में बहुत महत्वपूर्ण स्थान है। ये पूरा ऐतिहासिक एक परिप्रेक्ष्य देखने के बाद अब हम शायद थोड़ा सा तैयार हैं कि हम इस बात को समझ चुके हैं कि व्यवसाय एक बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है। इसलिए आगे जब आप व्यवसाय की बारीकियों में जाएँगे तो मेरे प्यारे बच्चों, मैं चाहूँगा कि आप इस बात को ध्यान रखें कि व्यवसाय सिर्फ एक विषय नहीं बल्कि एक जीवन शैली है और भारत जैसे समाजों को परिवर्तित करने की क्षमता रखने वाली एक।
धारा है। सो व्यवसाय है क्या? अगर हम अप, अपने अध्याय की बारीकियों में जाएँ और व्यवसाय को समझना शुरू करें कि व्यवसाय है क्या, तो इसके लिए सबसे पहले आपको देखना होगा कि कोई भी मानव, कोई भी व्यक्ति किस तरह की क्रियाएँ या गतिविधियाँ करता है। आप मानव गतिविधियों को मुख्यतः दो प्रकार में विभाजित कर सकते हैं। एक, वो गतिविधियाँ जो पैसे के लिए की जाती हैं, जो आय कमाने के लिए की जाती हैं, जिनका उद्देश्य लाभ या आमदनी कमाना होता है, इन्हें हम आर्थिक क्रियाएँ कहते हैं। दूसरी वो क्रियाएँ जिन्हें लोग पैसे या आमदनी या लाभ के वजह से नहीं बल्कि प्रेमवश, सहानुभूतिवश या देश प्रेम के भाव से या समाज प्रेम के भाव से या दया भाव से करते हैं। उदाहरण के लिए मान लेते हैं कि अगर एक शिक्षक किसी विद्यालय में पढ़ा रहा है या किसी महाविद्यालय में पढ़ा रहा है और वहाँ से अपनी आमदनी या अपना वेतन ले रहा है, तो वो एक आर्थिक क्रिया है। लेकिन अगर यही शिक्षक किसी पिछड़े क्षेत्र में जाकर वहाँ के बच्चों को मुफ्त शिक्षा दे रहा है, तो यही शिक्षक एक अनार्थिक क्रिया कर रहा है। एक और उदाहरण लें अगर आप, तो घर में माताएँ जब भोजन पकाती हैं परिवार के लिए, तो एक अनार्थिक क्रिया है, क्योंकि उसके पीछे लाभ का प्रलोभन नहीं है। लेकिन अगर कोई व्यक्ति या या कोई महिला किसी होटल या किसी रेस्तरां में जाके खाना पकाती है और बदले में वेतन लेती है, तो वो एक आर्थिक क्रिया बन जाती है। वो क्रियाएँ जो हम पैसों के लिए करते हैं वो आर्थिक क्रियाएँ कहलाएँगी, और जो क्रियाएँ हम पैसों के लिए नहीं बल्कि प्रेम भावना या दया भावना आदि से करते हैं वो अनार्थिक क्रियाएँ कहलाएँगी। हम अपना ध्यान आर्थिक क्रियाओं पर ही केंद्रित करेंगे। आर्थिक क्रियाओं को तीन वर्गों में बांटा गया है, यानी कि कोई भी व्यक्ति पैसा कमाने के लिए या आमदनी कमाने के लिए जो भी गतिविधियाँ करता है उनको हम तीन वर्गों में बांट सकते हैं। पहला व्यवसाय, दूसरा रोजगार और तीसरा पेशा। ठीक है, ध्यान से सुनना है इनको। पहला व्यवसाय, दूसरा रोजगार और तीसरा पेशा। ये तीन तरह की गतिविधियाँ हैं। मतलब कोई भी इंसान अगर पैसे कमा रहा है कानूनी तरीकों से, तो या तो किसी व्यवसाय में होगा, या किसी पेशे में होगा, या रोजगार में होगा। इन तीनों का मतलब हम समझेंगे एक सारणी या टेबल की सहायता से, जहाँ पर हम तीनों के बीच अंतर देखेंगे और अंतर के माध्यम से हम इनके बारे में समझेंगे। तो अभी ये अंतर आपके सामने स्क्रीन पर आएगा, आप इनको ध्यान से देखिए और एक एक करके समझने की कोशिश करते हैं। तो बच्चों, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, हम इन तीनों गतिविधियों के बीच अलग-अलग बिंदुओं पर चर्चा करेंगे और अंतर करेंगे। सबसे पहली बात अगर स्थापना की की जाए तो व्यवसाय को स्थापित करने या शुरू करने के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ होती है उसको करने वाले यानी उद्यमी का निर्णय। एक बार एक उद्यमी या एक व्यक्ति निर्णय कर ले कि उसे कोई व्यवसाय करना है, उसके बाद वो शुरू करता है और शुरू करने के साथ या उससे पहले कुछ कानूनी औपचारिकताएँ अगर ज़रूरी हों तो उनको पूरा करता है। इन कानूनी औपचारिकताओं की ज़रूरत के बारे में आप आने वाले अध्यायों में पढ़ेंगे कि किस तरह के व्यवसाय में किस तरह की औपचारिकताएँ होती हैं। तो कहने का मतलब यह है कि व्यवसाय की स्थापना एक उद्यमी अपने निर्णय से करता है। वहीं पेशे की स्थापना करने से पहले किसी भी व्यक्ति को किसी संस्था की सदस्यता लेनी पड़ती है। उदाहरण के लिए अगर आप एक वकील बनना चाहते हैं तो आपको भारत में बार काउंसिल ऑफ इंडिया की सदस्यता लेनी पड़ेगी। अगर आप एक सीए यानी कि चार्टर्ड अकाउंटेंट बनना चाहते हो तो आपको भारत में आईसीएआई की सदस्यता लेनी पड़ेगी। तो पेशे को शुरू करने या स्थापित करने के लिए एक संस्था की सदस्यता आवश्यक होती है। जबकि रोजगार शुरू करने के लिए आपको जिस जगह रोजगार करना है वहां का जो स्वामी है या वो जो कंपनी है उससे केवल एक नियुक्ति पत्र या सेवा समझौता चाहिए, जिसे हम जॉब कॉन्ट्रैक्ट भी कहते हैं। उसके बाद आप अपना रोजगार शुरू कर सकते हैं। दूसरी बात, कार्य की प्रकृति। व्यवसाय में क्या करते हैं हम? बहुत सरल बात है। व्यवसाय में एक व्यवसायी जनता के लिए वस्तुओं और सेवाओं को उपलब्ध कराता है, वो उन वस्तुओं और सेवाओं को जनता तक पहुंचाता है। जबकि पेशे में एक व्यक्ति विशेषज्ञ सेवाएं प्रदान करता है, जैसे कि कोई डॉक्टर, कोई वकील, ये अपनी विशेषज्ञ सेवाएं देते हैं जो उनकी खुद की शिक्षा है, जो उनका खुद का कुशलता है, उसके अनुसार वो लोगों को सेवाएं प्रदान करते हैं। जबकि रोजगार में क्या काम करना है इसका निर्णय सेवा समझौते के अनुसार या उस जगह के स्वामी के अनुसार, उनके द्वारा दिए गए निर्देशों के अनुसार ये निर्धारित होता है। तीसरी बात, अगर हम योग्यता की बात करें तो आप सब जानते हैं कि व्यवसाय करने के लिए किसी भी तरह की योग्यता की आवश्यकता नहीं होती, कोई भी व्यक्ति अपना व्यवसाय शुरू कर सकता है। जबकि पेशा यानी जैसे कि डॉक्टर, वकील, इस तरह के पेशों में जाने के लिए एक विशेष प्रशिक्षण व शिक्षा की आवश्यकता होती है। आप इन पेशों में बिना उस विशेष प्रशिक्षण या डिग्री या योग्यता के नहीं जा सकते। रोजगार करने के लिए क्या योग्यता चाहिए, ये हर रोजगार में अलग होता है और इसे रोजगार निर्धारक ही निर्धारित करते हैं, रोजगार प्रदान करने वाले ही निर्धारित करते हैं।
चौथी और सबसे ज़रूरी बात, प्रतिफल यानी मिलता क्या है इनको करके? व्यवसाय करके आप जानते ही हैं, लाभ मिलता है। व्यवसाय करने का उद्देश्य ये होता है कि लाभ यानी प्रॉफिट कमाया जाए, जबकि पेशा करके फ़ीस मिलती है। डॉक्टर्स को क्या मिलता है? फ़ीस। वकीलों को क्या मिलती है? फ़ीस। और जब हम रोज़गार की बात करते हैं तो रोज़गार करने के बदले में हमें या तो वेतन मिलती है या मजदूरी। चौथे नंबर पे अगर हम आते हैं, पूंजी निवेश की अगर बात की जाए तो आप सबको पता है कि व्यवसाय करने के लिए पैसा लगाना पड़ता है, पूंजी लगानी पड़ती है और काफ़ी अच्छी मात्रा में पूंजी लगानी पड़ती है। हालाँकि ये इस बात पर निर्भर करता है कि आप किस तरह का व्यवसाय कर रहे हैं। वहीं पेशे के लिए साधारणतः उतनी पूंजी की आवश्यकता नहीं होती जितनी व्यवसाय में होती है। यदि कोई पेशेवर व्यक्ति अपना खुद का एक संस्थान शुरू करता है तो उसे उसके लिए पूंजी की आवश्यकता पड़ सकती है। जैसे अगर एक डॉक्टर है, वो चाहे तो किसी हॉस्पिटल में आ, सेवा दे सकता है बदले में फ़ीस या वेतन लेकर, पर वही डॉक्टर अगर चाहे तो अपना खुद का क्लिनिक अगर शुरू करता है तो वो उसके लिए पूंजी लगाएगा, जबकि उसे किसी हॉस्पिटल में काम करने के लिए पूंजी की आवश्यकता नहीं थी। रोज़गार इसी तरह से है, रोज़गार में पूंजी की बिल्कुल आवश्यकता नहीं पड़ती, आपको सिर्फ़ जाना है और रोज़गार प्रदाता के यहाँ पर काम करना है। अब जब पूंजी लगाएँगे तो जोखिम का सवाल भी आएगा, इसलिए व्यवसाय में जोखिम होता है और काफ़ी ज़्यादा जोखिम होता है, लेकिन उसी का परिणाम होता है लाभ भी। लाभ और जोखिम एक साथ चलते हैं, जितना ज़्यादा जोखिम उतना ज़्यादा लाभ। इसके बारे में हम आगे और चर्चा करेंगे। तो व्यवसाय में जोखिम है, व्यवसाय के चलने ना चलने, लाभ होने या ना होने का जोखिम है। पेशे में हालाँकि फीस मुख्यतः और साधारणतः नियमित होती है, निश्चित होती है, थोड़ा बहुत उसके अंदर जोखिम होता है फीस ना मिलने का, लेकिन फीस साधारणतः नियमित होने के कारण जोखिम कम होता है। रोज़गार में कोई जोखिम नहीं, अगर आपने काम किया है आपको बदले में वेतन मिलेगा। सातवें नंबर पर अगर हम चलते हैं तो व्यवसाय में एक व्यवसायी अपना हित हस्तांतरित कर सकता है, यानी अगर मेरा कोई व्यवसाय है, मैं चाहूँ तो उसे अपने भाई को दे सकता हूँ चलाने के लिए, या किसी दोस्त को दे सकता हूँ चलाने के लिए, या मैं किसी और को भी उसे बेच सकता हूँ। लेकिन पेशे में यह संभव नहीं है। एक डॉक्टर अपना काम किसी और को नहीं दे सकता, वो काम उसके कुशलता पर सीधे तौर पर जुड़ा हुआ है, इसलिए इसे हस्तांतरित करना संभव नहीं है। और इसी तरह रोज़गार भी एक समझौते के अनुसार होता है, तो जो समझौता दो लोगों के बीच है उसे एक व्यक्ति दूसरे को हस्तांतरित नहीं कर सकता।
और अंत में अगर हम आचार संहिता की बात करें कि किस, क्या इन्हें करने के लिए किसी प्रकार की आचार संहिता या नियम कानून है तो व्यवसाय के लिए कोई ऐसे पुख्ता या मज़बूत नियम कानून या आचार संहिता नहीं है। लेकिन पेशे में, जैसा कि हमने शुरुआत में देखा, पेशे को करने से पहले किसी संस्था से खुद को जोड़ना होता है तो हमें उस संस्था की आचार संहिता का पालन भी करना पड़ता है। जबकि रोज़गार में क्या आचार संहिता रहेगी या क्या नियम रहेंगे, वो रोज़गार देने वाला या अपनी कंपनी का जो स्वामी है वो निर्धारित करता है। तो बच्चों, जैसा कि आप समझ गए हैं, व्यवसाय, रोज़गार और पेशा ये तीन गतिविधियाँ हैं जो आर्थिक रूप से कोई भी व्यक्ति करता है। हमारा केंद्र बिंदु क्या है? व्यवसाय। तो आने वाले भाग में हम व्यवसाय की और बारीकियों को समझेंगे। इस भाग में हमने क्या-क्या देखा? हमने देखा कि भारत में व्यवसाय का इतिहास बहुत पुराना है और व्यवसाय ने भारत को राजनीतिक और सामाजिक तौर पर बहुत कुछ दिया है, बहुत कुछ लिया है, बहुत बदला है। व्यवसाय ने भारत को बहुत बदला है। तो हमने व्यवसाय का इतिहास देखा और क्रियाओं के बारे में देखा कि आर्थिक और अनार्थिक क्रियाएँ क्या होती हैं और व्यवसाय उन्हीं में से एक आर्थिक क्रिया है। तो हमने आज इस भाग में ये सुनिश्चित किया कि व्यवसाय एक आर्थिक क्रिया है और एक बहुत ज़रूरी आर्थिक क्रिया है। अगले भाग में जैसा कि मैंने बताया, हम व्यवसाय की अन्य बारीकियों को बहुत अच्छे से समझेंगे। आज के भाग में इतना ही। धन्यवाद।